तो आज का वीडियो में चलिए हम यहाँ पर बनाने वाले हैं कि डायरेक्ट जो कि आप 220 एसी से जो है कि यहाँ पर touch on off कर सकते हैं। और ये वीडियो खास करके हम एक बड़े भैया जी का एक कमेंट था तो उस पर हम बना रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको बता दें कि वो कमेंट क्या था। तो हमने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया है, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिएगा, उसको एंड स्क्रीन हम कर देंगे। तो उसमें हमने क्या दिखाया था कि इस मॉसफेट से हमने बनाया था जो कि टच यहाँ पर ऑन ऑफ डीसी में बनाया था, ठीक है। हमने जो है कि उसको डीसी में बनाया था। तो अब हम इसको एसी में करने जा रहे हैं क्योंकि भैया जी के कमेंट ये है कि क्या हम इसमें मतलब 230 वोल्ट या 220 वोल्ट जो भी मतलब घर का जो भी इनपुट वोल्टेज आता है हम लोग का एसी, तो वो इसमें इनपुट करा सकते हैं कि नहीं, यानी कि इससे आउटपुट हम कुछ भी चीज़ चला सकते हैं कि नहीं। तो जी हाँ, आप बिल्कुल भी चला सकते हैं, आपकी मर्जी, आप जो चीज़ चाहिए वो चीज़ चला सकते हैं। जैसा कि फ़ैन चाहिए, कूलर, पंखा, जो भी चाहिए, मतलब टोटल चीज़ आप इससे चला सकते हैं, ठीक है। तो सिर्फ इसका काम क्या है, किस तरीके से इसको बनाना है, और बिल्कुल भी सिंपल सर्किट है दोस्तों। यहाँ पर कोई ज़्यादा मतलब आपको ज़्यादा यहाँ पर परेशानी भी नहीं करना है और कोई ज़्यादा यहाँ पर आपको सर्किट भी यूज नहीं करना है, बस दो चीज़ में आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले एक छोटा सा मेरा ये रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कीजिएगा और ख़ास करके आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं वो कमेंट ज़रूर से कीजिएगा, ठीक है, ताकि यहाँ पर पढ़ने में जो है कि और हर कमेंट हम यहाँ पर पढ़ते हैं तो यहाँ पर पढ़ने में जो है कि हमको भी अच्छा लगेगा, ठीक है। और एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं भाई लोग हैं जो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हर तरीके का वीडियो हम लाते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी हम यहाँ पर क्या यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, और एक चीज़ समझ जाइए आप, जैसा कि यहाँ पर रिले आपको कनेक्ट करना पड़ेगा, तो आप रिले देख के डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्शन करने मत चले जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर और भी कुछ हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं बाद में। यहाँ पर फिर आप काम नहीं करेगा तो आप कुछ बोलिएगा कि ऐसा वैसा नहीं हो रहा, ठीक है। तो एक चीज़ तो यहाँ पर आप क्लियर जान लीजिए कि आपको यहाँ पर टच करने से बिल्कुल भी आपको करंट नहीं लगेगा, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर कर दे रहे हैं। कनेक्शन आपको किस तरीके से करना है वो चीज़ आपको सिर्फ अपने ध्यान से देखना होगा। तो रिले का जैसा कि देखिए ये हमने क्या कौन सा रिले लिया है आपको यहाँ पर दिखा दें। तो ये देखिए यहाँ पर हमने 12 वोल्ट का रिले हिसाब से आपको दिख नहीं रहा दोस्तों, तो ये 12 वोल्ट का रिले है, ठीक है, 10 एम्पियर का है। इसमें आप 28 वोल्ट तक इनपुट बारह, बारह वोल्ट नहीं है तो 12 वोल्ट से ऊपर भी करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप चाहें यहाँ पर तो 5 वोल्ट का रिले भी यूज कर सकते हैं, रिले आपके मर्जी से यूज होगा। आप चाहिए तो यहाँ पर 30 एम्पियर का भी यूज कर लीजिए अगर ज़्यादा लोड आपको देना हो तो, ठीक है। उस हिसाब से यहाँ पर वोल्टेज इसके ऊपर आना चाहिए, ठीक है, ये मॉसफेट के ऊपर। तो चलिए यहाँ पर कनेक्शन करते हैं। तो कनेक्शन करने से पहले आपको एक छोटा सा यहाँ पर हीट सिंक यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर यूज कर रहे हैं, तो इसको यहाँ पर हम लगा लेते हैं। कनेक्शन इसका बिल्कुल भी सिंपल तरीका से है।
ठीक है, यहाँ पर कोई भी झमेला नहीं है। और एक चीज़ आपको यहाँ पर बता दें, इसमें क्या है कि मान लीजिए अगर आप इसको ऑन करके छोड़ते हैं, जैसा कि हम लोग नॉर्मल एक बूट का हम बोर्ड का हम लोग जो स्विच रहता है, ठीक है, जैसा कि ये नॉर्मल एक स्विच है, तो इसको क्या है कि हम लोग ऑन करते हैं और उसका बाद जो है कि ये करंट आता है, तो यहाँ पर होता क्या है कि ये अगर ऑन करके छोड़ दिए और इसका आउटपुट में जो भी चीज़ कनेक्ट है तो यहाँ पर क्या है कि ये जल जाएगा, ठीक है। और ऑफ़ करेंगे तो यहाँ पर ऑफ रहेगा। सेम इसमें भी काम यहाँ पर होने वाला है, ठीक है, इसमें भी सेम काम उसी तरीक़ा से होने वाला है। एक बार आप टच करके अगर आप इसको छोड़ दीजिएगा, जैसे कि ऑफ करके छोड़ दीजिएगा तो ये ऑफ ही रहेगा, बिल्कुल लाइन चला जाए क्यों नहीं, फिर से आता है तो यहाँ पर जो है कि ये ऑन नहीं होगा। अगर ऑफ ऑफ रखिएगा तो ऑफ रहेगा, ऑन रखिएगा तो ऑन रहेगा, ठीक है, इस तरीक़ा से यहाँ पर। तो कनेक्शन पे सिर्फ आपको यहाँ पर ध्यान देना है, यहाँ पर सिर्फ एक ही चीज़ आपको ध्यान देना है कनेक्शन पे, ठीक है। तो किस तरीक़ा से इसका हम कनेक्शन करते हैं, तो चलिए यहाँ पर हमने दो चीज़ ले लिया है और रिले का थोड़ा सा आपको यहाँ पर जानकारी दे दें दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए ये आ, शायद आपको पता होगा, लेकिन देखिए जहाँ तक हम कोशिश करते हैं कि वीडियो थोड़ा सा लंबा जाता है तो ये आप ही लोग के चलते हैं यहाँ पर, क्योंकि मान लीजिए अगर आप वीडियो देख रहे हैं आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ पर वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो थोड़ा सा यहाँ पर हम आप लोग को वक्त दे रहे हैं, तो आपको भी यहाँ पर फ़र्ज़ बनता है कि थोड़ा सा हमको भी आप यहाँ पर वक्त दीजिए, ठीक है। ये आप ही को लिए, आप ही लोग के लिए है, ताकि यहाँ पर आपको समझ में आ सके, कोई भी यहाँ पर आपको क्वेश्चन मन में ना रहे। तो ये जैसे देखिए ये कॉयल का पॉइंट होता है, ठीक है, जो रिले का कॉयल होता है, जो जहाँ हम लोग यहाँ पर सप्लाई इनपुट कराते हैं, ठीक है। तो और ये हो गया इसका कॉमन पॉइंट, ठीक है, ये इसका कॉमन हो गया, ये एन सी पॉइंट हो गया, ये एन ओ पॉइंट हो गया, ठीक है। अगर इस साइड से आएंगे तो ये डॉट है और ये कट का निशान है, ठीक है, आपको इस साइड से देखना है। तो ये सीधा आपको मिलेगा यहाँ पर कॉयल और बीच में कॉमन मिलेगा, ठीक है। और इस साइड आपको एन सी पॉइंट मिलेगा, इस साइड आपका एन ओ पॉइंट मिलेगा, ठीक है। दोनों साइड से आपको बता दिया, उम्मीद है कि आपको समझ में आ चुका होगा। तो चलिए यहाँ पर कनेक्शन करना शुरू करते हैं। तो अभी हम यहाँ पर क्या करते हैं, ये एक छोटा सा यहाँ पर रेड वायर है, तो इसको हम कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है। और ये एक और हम यहाँ पर टुकड़ा ले रहे हैं, तो ये टुकड़ा को हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। इसका कनेक्शन ही मेन है, ठीक है। कनेक्शन अगर आप यहाँ पर गड़बड़ाइएगा तो फिर यहाँ पर हो सकता है कि आपको यहाँ पर दिक्कत हो सके। तो इसको हमने कहाँ भी कनेक्ट किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने एक वायर इसका कॉइल पे दे दिया है, ठीक है। आप देख रहे हैं रिले का कॉइल पर। और यहाँ पर आप कुछ भी चीज़ चला सकते हैं, जैसा कि हमने आपको पहले बोला। इस रिले से अगर हम बात करें इस रिले से तो आप 10 एम्पियर का अंदर में जो भी चीज़ चला सकते हैं। यहाँ तक कि आप समझ गए होंगे कि 10 एम्पियर में कितना चीज़ हम यहाँ पर चला सकते हैं। फ़ैन वगैरह तो इसके लिए कॉमन सा बात है, कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरा ये ब्लैक वायर हम ले रहे हैं, तो इसका जस्ट दूसरा कॉइल पे हम इसको यहाँ पर अटैच कर रहे हैं।
ठीक है। तो अब चलिए यहाँ पर हम लेते हैं ये, ठीक है, ये होल्डर है और यहाँ पर हम बॉल में चेक कराएंगे दोस्तों। और ये अभी मेरा यहाँ पर जो है कि ये नाइन वाट का बॉल है, शायद यहाँ पर नंबर मिट चुका है दोस्तों, आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है, तो चलिए कोई बात ना है। और इसका बाद जो है कि इस पर लोड देके भी हम इसको टेस्ट करेंगे। अभी फ़िलहाल हम यहाँ पर नाइन वाट यहाँ पर कनेक्ट कर रहे हैं। तो अब आपको किस तरीक़ा से कनेक्ट करना है, यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर जो है कि आपको ये कॉमन पॉइंट हो गया, जैसा कि हमने बताया, ये इसका कॉमन पॉइंट है, ठीक है। आपको शायद यहाँ पर अच्छे से दिखता नहीं होगा, चलिए आपको हम उठा के दिखा देते हैं। बीच वाला कॉमन पॉइंट है, ये हमने बताया था एनसी पॉइंट और ये एनओ पॉइंट, ठीक है। यानी कि देखा जाए तो नॉर्मली क्लोज है और ये, ठीक है, ये क्लोज है, नॉर्मली क्लोज, और ये क्लोज है, ठीक है, देखा जाए तो। तो यानी कि सिंपल भाषा में आपको बता दें दोस्तों, जो नए लोग हैं उनके भाषा में हम बता रहे हैं, ये और ये, ठीक है, आपस में अभी कनेक्टेड है, ठीक है। जो बिल्कुल भी नए लोग हैं उनके लिए हम समझा रहे हैं, ये और ये अभी कनेक्टेड है आपस में, लेकिन ये कनेक्टेड नहीं है। ये तब कनेक्ट होगा जब यहाँ पर सप्लाई आएगा, तो ये और ये दोनों कनेक्ट हो जाएगा। अभी ये और ये कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें या इसमें, ठीक है, आप कोई सा भी यहाँ पर कनेक्शन कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है कि आपको करना किसमें है, ठीक है। जैसा कि अगर आप इसमें कीजिएगा तो रिले जब ऑपरेट होगा तभी ऑन होगा, और अगर इसमें कीजिएगा तो ये डायरेक्ट ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर डायरेक्ट हम आपको करके दिखाते हैं। तो ये जो इसका एक वायर है, ठीक है, जो भी चीज़ आप यहाँ पर चलाना चाहते हैं इसके आउटपुट में, जो कि टच से, तो आपको एक वायर यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो ठीक है, हम यहाँ पर इसमें कर देते हैं, जो कि ये बिल्कुल भी ओपन है, अभी यहाँ पर कोई भी कनेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर एक बार कर दिया हमने कनेक्ट, और एक बार जो है इसको आपको बिल्कुल भी आपको साइड में रखना है, ठीक है। ये एक वायर को आपको साइड में रखना है। इसको हम थोड़ा सा मोड़ देते हैं क्योंकि यहाँ पर अटैच नहीं हो, क्योंकि यहाँ पर डीसी और एसी दोनों चीज़ है। आप जब भी काम कीजिएगा तो ये डीसी सर्किट को थोड़ा सा हट के रखिएगा और इसको थोड़ा सा यहाँ पर हट करके रखिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम इसको ये पावर देने के लिए ये पावर प्लग का हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो अब आपको इसको क्या करना है, जैसा कि यहाँ पर दो वायर आता है कोई भी इनपुट का, ठीक है। तो जहाँ पर आउटपुट है उसमें एक वायर आपको यहाँ पर कनेक्ट कर देना है। तो इसको हम यहाँ पर डायरेक्ट इसको हम सोल्ड कर देते हैं क्योंकि ये हिले डोले ना। अब बचा इसका दूसरा वायर, ठीक है। तो इसका दूसरा वायर यहाँ पर दे देते हैं दोस्तों, इसका कॉमन पर। एक तो हमने यहाँ पर एनओ पर दिया और दूसरा इसका एनओ कॉमन पर दे दिया, ठीक है।
तो उम्मीद है कि यहाँ पर आपको अच्छे से आपको दिखता होगा। ठीक है, आपको करीब से एक बार दिखा देते हैं। ठीक है, देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम चाहते हैं बिल्कुल भी आपको क्लियर हो, क्योंकि यहाँ पर मिस्टेक होगा दोस्तों तो ये भी ख़राब हो सकता है और आपको भी यहाँ पर शॉर्ट आउट लगने का चांस है। तो किस तरीक़ा से आपको काम करना है वो चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। तो अभी यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर जो है कि डीसी इनपुट कराना है। ठीक है, तो डीसी इनपुट कराने के लिए ये हम पावर सप्लाई ले लिए हैं। तो यहाँ पर जो है कि हम इसको डीसी इनपुट करा देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसको 15 वोल्ट इनपुट करा रहे हैं, आप यहाँ पर 12 वोल्ट भी इनपुट करा सकते हैं। ठीक है, तो ये इसका जो प्लस है, ठीक है, तो प्लस आप डायरेक्ट इसका बीच में दे सकते हैं, ये जो मॉसफेट है इसका बीच वाला में। ठीक है, तो बीच अभी मेरा यहाँ पर हीट सिंक में कनेक्टेड है, तो हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं। बाकी आपको अगर अलग से वायर जोड़ते हैं तो आप उसमें यहाँ कनेक्ट कीजिएगा। ठीक है, हम इसको यहाँ कनेक्ट कर दिए हैं। अब जो ये इसका माइनस है, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको यहाँ पर दिखाने में आराम पड़े। देखिए, इसको हम अभी हटा देते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया, अभी हम फ़िलहाल यहाँ पर टेम्प्रोरी इस तरीक़ा से बना रहे हैं। अगर आप यहाँ पर काम कीजिएगा तो डी ये एसी साइड हो गया, ये डीसी साइड हो गया, तो आपको यहाँ पर हटा के काम करना है और अच्छे तरीक़ा से यहाँ पर आपको काम करना है। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर क्या करते हैं, इसमें हम यहाँ पर पावर देंगे तो यहाँ पर इसमें कनेक्शन चालू हो जाएगा। तो इसको हम अलग कर देते हैं ताकि आपको दिखाना भी है यहाँ पर। चलिए ये थोड़ा अलग है, चलिए यहाँ पर हम मैनेज कर लेते हैं। तभी हम यहाँ देखिए इसको 220 वोल्ट यानी कि डायरेक्ट बोर्ड में इसको हम इनपुट कराते हैं। ठीक है, ये मेरा यहाँ डायरेक्ट है। ठीक है, तभी देखिए यहाँ पर इसमें जो है कि इनपुट लाइन यहाँ पर आ चुका है। तो चलिए दोस्तों डायरेक्ट हम आपको यहाँ पर चेक ही करा देते हैं कि कितना इसमें वोल्टेज आया है और कितना नहीं आया है, क्योंकि आपको भी लगेगा कि यहाँ पर फेक वीडियो है, हमने यहाँ पर इनपुट क्या कराया नहीं कराया। आप सोचिएगा कि यहाँ पर ये बॉल है तो क्या रियल है या फेक है, जो भी है। चलिए यहाँ पर हम आपको चेक कराते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप वोल्टेज चेक कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर एसी में यहाँ पर इसको सेट कर रखा है। ठीक है, तो अभी मेरा कहाँ आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है। ठीक है, तो इसमें आप, आप मीटर में यहाँ देखिए, देखिए अभी जो मेरे घर में यहाँ पर इनपुट वोल्टेज आ रहा है वो चीज़ आप देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है। मीटर में आप ध्यान से देखिए आपको दिख रहा है, शायद दिख रहा होगा। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर लाइट कम पड़ रहा है दोस्तों, लेकिन आपको यहाँ पर दिख चुका होगा। तो चलिए अब ये काम किस तरीक़ा से करता है वो चीज़ हम देखते हैं।
इसमें एसी इनपुट चालू है, क्योंकि अभी ये ऑन इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि हमने यहाँ पर डीसी नहीं दिया है। तो यहाँ पर हम इसको डीसी यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अभी डीसी भी हमने दे दिया है। अभी ये जैसा इसको डायरेक्ट हम पकड़ रहे हैं इसलिए जो है कि यहाँ पर ये काम कर रहा है दोस्तों। तो अभी इसको हम पकड़ के देखते हैं, देखिए, ठीक है, ये बॉल है, अब देखिए आपको यहाँ पर दिखता होगा, ये बिल्कुल भी यहाँ पर डायरेक्ट है, ठीक है। जैसा कि देखिए यहाँ हमने इसको टच किया और इससे बंद करते हैं, ठीक है, ये ऑन ऑफ काम कर रहा है। चलिए अब इसमें हम थोड़ा सा यहाँ पर आपको लोड दे के दिखाते हैं। जैसा कि अगर आपको लग रहा है कि ये जल रहा है तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, इसको आपको हम बंद करके दिखा रहे हैं पहले। ये देखिए ये बॉल आप यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों, ये सौ वाट का बॉल है। तो चलिए इसको हम कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट करने के बाद जो है कि आपको यहाँ पर दिखाते हैं सौ वाट का बॉल यहाँ पे किस तरीक़ा से वर्क करता है। एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखिए, यहाँ पर क्या है कि आपको मॉसफेट पे कोई भी लोड नहीं है, जो भी लोड है आपको रिले के ऊपर है। जो भी चीज़ आप इससे आउटपुट में ले लीजिए, आपको जो है कि यहाँ पर सारा चीज़ यहाँ पर रिले पर है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। तो चलिए अभी जैसा कि ऑफ है ये, तो इसको हम ऑन करते हैं। देखिए तभी आप देख रहे हैं बिल्कुल भी वहाँ जो है कि सौ वाट बॉल अच्छे तरीक़ा से फुल गोलो यहाँ पर कर रहा है। यहाँ पर कोई भी कम नहीं है, जितना इनपुट है सारा यहाँ पर मिल रहा है इसको, ठीक है। देखिए, ठीक है। तो एक चीज़ अभी आपको जैसे कि आपको बताना था, जैसा कि हमने आप शुरू में आपको बोला था कि ये बॉल जैसा कि अभी जल रहा है, ठीक है। और मान लीजिए ये करंट आपको चला गया, तो जैसा कि देखिए करंट जाएगा तो यहाँ सर्किट से जाएगा, ठीक है। तो डीसी एसी जो है कि इनको हम ऑन रखते हैं, एसी इसका ऑन रखते हैं और डीसी यहाँ से काट रहे हैं, ठीक है। ये देखिए डीसी हमने कट कर दिया है, तो अभी ये बंद हो चुका है और फिर से यहाँ पर दे रहे हैं, ऑन हो चुका है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब है कि जैसा स्विच हम लोग का काम करता है, ऑन ऑन में ऑन ही रहता है और ऑफ में ऑफ रहता है, ठीक है। तो उस तरीका से देखिए, और लाइन जब भी कटेगा इसका सप्लाई तो डीसी और एसी दोनों कटेगा, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देख लीजिए बॉल ऑफ हो गया क्योंकि यहाँ पर लाइन कट गया, लेकिन स्विच यहाँ ऑन है, ठीक है। जो हम लोग का मेन जो स्विच होता है बोर्ड में वो स्विच अभी ऑन है, तो सेम टू उस तरीका से ये काम करता है, ठीक है। कोई भी दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर फैन में कनेक्ट कर दिए पंखा वगैरह में, और होता क्या है कि लाइन चला गया और रात में फिर से आया तो पंखा ऑटोमेटिक बंद हो गया, नहीं बंद होगा दोस्तों, ठीक है। देखिए अब चलिए इसको ऑफ करके दिखाते हैं, ठीक है। ये चलिए अभी ऑन है तो इसको हम ऑफ कर लेते हैं, ऑफ कर दिया। अब मान लीजिए कि लाइन यहाँ पर चला गया, ठीक है, लाइन यहाँ पर कट गया है। अब मान लीजिए कि बाई चांस आपने ऑफ कर रखा है और लाइन अगर आ जाता है और आपको लगता है कि ये जल जाएगा, ठीक है, तो चलिए यहाँ पर इनपुट कराते हैं। तो देखिए नहीं जल रहा है, बिल्कुल ये अच्छे तरीके से काम करता है, परफेक्ट काम करता है, आप कहीं पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं बिंदास होकर, कहीं पे भी कोई टेंशन नहीं है दोस्तों। तो बिल्कुल भी अच्छे तरीके से काम करता है। चलिए अगर वीडियो आपको जरा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और इसी तरीके का वीडियो पाने के लिए चैनल को तो सब्सक्राइब आप जरूर से कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम कोशिश करते हैं हर तरीके का वीडियो यहाँ पर लाने के लिए। थोड़ा सा मोबाइल मेरे यहाँ पर फोकस कर रहा है दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।